सवाबती जी, एक दिर्ग कालीन सेवा के बाद आज आप नई कार्य शेत्र की तरफ प्रयाण करेंगे समझपरा भरोसा है क्योंकि फीजी के लिए आपने अपने को कावी फिट रखा है एक ऐसा परिवार जिसका करिब सो साल का इतिहास सार्वजिनिक जीवन का रहा उनके नाना, उनके दादा कभी राष्ट पार्टी के अदेश्ट रहे, कभी समिधान से भावे रहे एक प्रकार से आप उस परिवार की पुर्ष्ट भूमिस आते हैं जीन के पुर्वजों का सार्वजिनिक जीवन में विशेश करके कॉंग्रेस के जीवन के साथ और कभी खिलाफत मुवमेंट के साथ भी काभी कुछ सक्रियत आ रही आपका अपना जीवन भी एक केरियर डिपलोमेट का रहा अब केरियर डिपलोमेट क्या होता है वो तो मुझे प्रधानमत्री बनने के बाद ही समझाया क्योंकि उनके हसने का अर्थ क्या होता है उनका हाथ मिलाने के तरीका क्या हाथ होता है वो तुरंट समझ रही आता है क्योंकि उनके ट्रेनिंग वही होती है और लेकिन उस कौशलय का उप्योग ये दस साल जुरूर यहां हुआ होगा आपको कि सब को समालने में उस कौशलियने किस पकार से लाविस सदन को पहुंचाया होगा आपके कारकाल का बहुत सारा हिस्सा बेश्ट इश्या से जुड़ा रहा है जग डिप्लोमेट उसी दाइरे में जिंदिगी के बहुत वर्ष आपके गए उसी माहोल में उसी सोच में उसी डिबेट में ऐसे लोकों के बीच में रहें वहाँ से रिटार होने के बाद भी ज्यादा तर काम वही रहा आपका माइनोरेटी कमिशन हो या लिगड यूनिवर्सिटी हो तो एक दाइरा आपका वही रहा लेकिन ये दस साल पूरी तरह एक अलग जिम्मा आपके सिम्मे आया और पूरी तरह एक-एक पल समिधान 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 के ही दाइरे में चलाना और आपने उसको बख भी निभाने का भर्पूर प्यास किया हो सकता है कुछ चटपटार रही होगी बीतर आपके अंदर भी लेकिन आज के बाद शायद और चंग के संकट आपको नहीं रहेगा मुक्ति का आनन्द भी रहेगा और अपने मूल भूत जो सोच रही होगी उसके अनुसार आपको कार करने का सोचने का बात बताने का उसर भी मिलेगा लेकिन आपके इस मेरा परिचे ज्यादा तो रहान है लेकिन जब भी मिलना हुआ काफी कुछ आपसे जानने समझने को मिलता था मेरी विदेश यात्रा से जाने से पहले आने से बात आप से जब बात किरने का मोका मिलता था तो आपकी एक इंसाइट थी उसका मैं जुरूर अनुभव करता था और वो मुझे चीजों को जो दिखती है उसके सिवाए क्या हो सकती है इसको समझने का एक अवसर देती थी और इसलिए मैं रदेश से आपका बहुत आभारी हूँ मेरी तरब से आपको रुदय से बहुत बहुत सुब कामना हैं राष्ट के उपराष्टपती की रूप में आपकी सेवाओं के लिए दोनों सदन की तरब से देशवासियों की तरब से भी आपके प्रति आभार का भाव है और आपका अपका कर्थूत्वा आपका यानुपव और इस पत्व के बाद की निवरुत्ती अपने आप में एक लंबे अर्से तक समाज जीवन में उस बात को वजन रखती है राश के समिधान के मर्यादाओं के चलते हुए देश को मारदर्शन करने में आपका समय शक्ति काम आएगा ऐसी मेरी पूरी शुब कामना हैं बहुत झाल दानिवा है